आप कहीं पे भी हैं, हो सकता है आप foundation level पे हो, हो सकता है आप inter level पे हो, पिन्टर लेवल पे हो, हो सकता है आप final level पे हो, आप जहां कहीं भी हैं, चीeger, अगर आपको कोई भी topic हार्ड लगता है, या rank अचीव करने का सोच रहे हो, ध्यांत शुनना, कोई भी topic है जो आपको hard रहा है या कोई भी टॉपिक है या ऐसा कोर्स है जिसको आपको रैंक अचीव करना है there is one strategy there is one strategy the strategy is called as 13730 strategy बोलो वापस से 13730 strategy बहुत गजब का strategy है ठीक है रैंक लाने के लिए सबसे भेतरीन strategy है one on the day of learning जिस दिन आपने concept को पढ़ा उससी दिन घर पे जाकर के सबसे पहले उस चीज को revise कर लो three इसको हम कहते है आरवन आज पढ़ा कल छोड़ देना day three day three के उपर उस concept को वापस revise करना इससे आपको अच्छानक से क्या होगा refresh होगा जो मैंने पढ़ा है उसका day seven इसको हम कहते है r2 r2 का मतलब होता है कि अगले इन 7 दिन बाद मतलब जिस दिन पढ़ाया वहाँ से exact 7 दिन बाद आपको क्या करना चीए इसे वापस से एक बार refresh करना चीए उठाना पढ़ना ये वो stage होगी जब आपको subject के अंदर में interest develop होगा क्योंकि अब आपने पहली बार ने उसको तीसरी बार पढ़ा ये वो time होगा जब आपको हो सकता है उसमें कोई query arise हुई हो ये वो time हो सकता है जब आपको उसके अंदर में अगर ऐसा हुआ तो क्या और वैसा हुआ तो क्या के question आए day 30 इसको हम कहते है आर 3 revision आपका final तीस दिन की बाद इसे सीधा आपने पढ़ना है before exam before exam का जब आप अपना revision करते रहते हो तब but mandatory 13730 अगर आपने follow कर लिया तो आप जीत जाएंगे और confirm rank में आएंगे अब आप ये पूछेंगे के sir हमें कैसे पता कल क्या खाया था वो याद नहीं जीवन के अंदर में आप बोल रहें 7 दिन पहले क्या पढ़ा वो याद रखो इस चीज के लिए everyone आपने सबसे पहले device diary maintain करनी चीए आपको पता भी नहीं होगा but every ranker और max of them prepared day wise diary जो date लिखी वी diary आती है ना date लिखी वी diary क्या होगा जब आप भी date लिखी वी diary को use करोगे अब जैसे suppose जैसे suppose आज का date होगा for example 18th of July आज का date होगा मान लो 18th of July तो 18th of July को यहाँ पे दो part आपने बनाने चीए done to be revised क्या करना चीए done to be revised done में आपने यहाँ पर लिखना है accounts में क्या हुआ x topic में क्या हुआ y topic में क्या हुआ z topic में क्या हुआ यहाँ पर किस topic में क्या हुआ आपको वो लिखने है number of questions हुएंगे तो questions के साथ साथ, the concept, concept के साथ question number one, question number two, or question number one to 80, whatever, to be revised, हो सकता है इसके तीन दिन पहले या साथ दिन पहले कुछ आया होगा, तो to be revised के अंदर में topic wise लिख करके आपको again accounts के अंदर में मुझे क्या revise करना है, इसमें तीन दिन पहले का है, साथ दिन पहले का हो सकता है, वो लिखना है, और R1, R2 या R3, जो भी आपका हुआ होगा वो लिखना है, बरे बरे, जो diary आती है, device diary, वो एक लेना, और खुद के ले लेने का क्योंकि rank achieve करने का है, क्या achieve करने का है, rank, अब आज अगर यह पढ़ाया, तो 21 जुलाए में आपके हिसाब से क्या आना चीए, तो बी रिवाइस के अंदर में, तुरंत आप लोगों ने क्या करना चीए, लेट से अकाउंट्स अगर है, तो बी रिवाइस के अंदर में इससे डाल देना चीए, तुरंत साथ दिन बाद की strategy, साथ दिन बाद की strategy, 25 जुलाए के अंदर में भी आपको यह इंसर्ट कर देन चाहिए, और तुरंत 30 दिन बाद के strategy में भी आपको यह अपडेट करना चाहिए, इन चौट, आप एक entry एक जगा नहीं, कितने जगे करोगे, तीन, तो आपको खुद अपने उपर ट्रैक रहेगा, और दूसरी बात, दूसरी बात, रोज जा करके, रोज जा करके, डन और दन, यह चीज लिखना, अगर दन किया, तो यहां लिखना very good, और आप जो भी लेवल पे हो, उसका next लेवल लिख देना, for example, अगर आप foundation में हो, तो आपने लिखना enter, for sure, आप enter में हो, तो लिखना final, for sure, final में हो, तो लिखने का two golden words, समझ मैं ही बाद, और यहां पे, अगर not done है, तो अपने ही हाथ से लिखना, एक दिन लिखोगे, दो दिन लिखोगे, तीन दिन लिखोगे, चौते दिन से कुद को guilt होने लगेगा, प्राइ करो, देखो, कोई भी challenge इतने आसानी से नहीं होता, अगर तुमको literally लगता है कि यार एक schedule चाहिए, यार मेरको बहुत मस्ती होगे, अब मेरको पढ़ना है life के अंदर में, एक बार करके देखो न, जादा से जादा क्या होगा, एक diary का cost waste हो जाएगा, जादा से कर दिया, और खुद लिखने लग गए attempt, आज हुआ, नहीं हुआ, attempt, और नहीं हुआ, तब तक के life में कुछ नहीं करना, cricket हो, आंधियाए, तूफाए, या अंबर पढ़ जाए, तिल लगाने किया, मिरको आज ये करना है, मतलब करना है, अगर तुमने बस इतना भी discipline follow कर द खुद के तीन revision, exam से पहले एक revision, चार बार जब एक चीज को पढ़ लोगे जीवन में बचेगा क्या, चार बार अगर तुमने एक ही चीज को पढ़ लिया, no doubt ये करना आसान नहीं है, पहले दिन लगेगा, क्या time pass कर रहे है, दूसरे दिन लगेगा, अभे क्यों ही ये करना है, तीसरे दिन लगेगा, अरे यार साला तू दिन का बाकी है, पहले वो कर लेता हूँ, अगर आपका एक दो दिन किसी reason के वज़े से छूड भी जाता है, आपको याद रखना है उस दिन आपको double मेहनत करनी है, पीछे का भी और इस बार भी, तुमने इमान नरी से 7 दिन अगर नई महनत के और हर रोज लिखते गए ना attempt, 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 तो तुमको attempt से खुदी डर लगेगा, जख मार के 7 दिन बैठोगे, जख मार के 7 दिन बैठोगे, जख मार के 7 दिन बैठोगे, you don't need any विजय सार्डा to tell you कि तेरी एक जिम्मेदारी है तेरे परिवार के प्र Are you getting my point? लगता है वापस से लिख लो, 1, 3, 7, 30 strategy, इसको क्या करोगे? R1, R2, R3, डाइरी कैसे बनानी है? ऐसे बनानी है, एक डेवाइस डाइरी में क्या-क्या हुआ और मुझे क्या-क्या करना है? किसी को कोई सवाल है तो ज़रूर पूछो, Sir, टाइम बचता है, इसके अला में कोई प्राबलम नहीं है, Sir, समाझ नहीं बचता, बट मेरे हिसाब से इतना भी कर लोगे तो काफी है, तुमको रैंकर स्टाटेजी चीहे थी, this was it.